नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूं और देखते हैं आज का दिन यानी कि 18 दिसंबर 2022 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, आज का दिन आपको तनाव में डाल सकता है, इसलिए सोच के समझ के आज के दिन की शुरुआत करनी है। कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी अस्थिरता आ सकती है, तो बैलेंस बनाने की आपको पूर्ण कोशिश करनी चाहिए। साथ ही साथ आज के दिन किस तरह से चीज़ों को प्रायोरिटी वाइज एड्रेस करना है, इस पर आज के दिन आपको विचार करने की सख्त ज़रूरत है। पारिवारिक स्थिति भी आपकी कहीं ना कहीं से डामाडोल हो सकती है, बैलेंस बनाने की भरपूर कोशिश करनी है। आज के दिन आपके द्वारा लिया गया कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ठोस निर्णय होना चाहिए। सारे आयाम्स को आपको अपनी तरफ सोच के समझ के प्रोज एंड कॉन्स को सब तरफ से देख कर ही कोई आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेना चाहिए जो आपके लिए आर्थिक स्थिरता को ला सके। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी वृषभ राशि वालों, लेकिन बीच बीच में थोड़ा सा स्ट्रेस्ड आउट हो सकते हैं। परिस्थितियां आपको भी परेशान करके जा सकती हैं, तो सोच के समझ के चीज़ों को आपको लेने की ज़रूरत है, ग्रहण करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में अगर जो लोग विस्तार के बारे में सोच रहे हैं, नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं या उनका अगर कोई इंटरव्यू शेड्यूल्ड है तो उनके लिए परिस्थितियाँ अच्छी हो रही हैं। पॉजिटिविटी आपको कहीं ना कहीं से बेहतर होती हुई नजर आएगी। साथ ही साथ आज के दिन आप अपनी पारिवारिक परिस्थिति को और ज़्यादा महत्वपूर्ण बना सकते हैं अगर आप अपने परिवार के साथ साथ क्वालिटी टाइम बिताएं तो। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल रहेंगी, मन शांत रहेगा, सामान्यता चलती रहेंगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि आपके स्वास्थ्य में थोड़ी सी आपको उतार चढ़ाव देखने को मिलेगी, मिल, मिल सकता है। साथ ही साथ आपकी तबीयत भी थोड़ी सी खराब हो सकती है, तो उस पर आज के दिन आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। कोई आपकी शॉर्ट टर्म ट्रैवल भी इंडिकेटेड है, जो आपके जीवन में चल रहा कोई छोटा मोटा तनाव है या एंग्जाइटी है तो उसको भी बैलेंस आउट करके जा सकती है। कुल मिला के आज का दिन बैलेंसिंग एक्ट में आपको बिताने की कोशिश करनी चाहिए। कार्य क्षेत्र में जितना ज़रूरत हो उतना ही आपको अपना योगदान आज के दिन देने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहने की आपको भी ज़रूरत है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पारिवारिक स्थिरता को बनाने का है। आज का दिन अपने पार्टनर के साथ समय बिताने का है। परिवार के द्वारा दिया गया कोई महत्वपूर्ण दिशा निर्देश, संकेत या सूचना आपके लिए और ऊर्जा का सबब लेकर आ सकती है। साथ ही साथ परिवार में कोई गेट टुगेदर भी हो सकती है। कार्य क्षेत्र से थोड़ा सा विराम लेंगे तो आपकी परिस्थितियां और अनुकूल होती हुई नजर आएंगी। लोग आपके काम की तारीफ करते हुए नजर आएंगे। बेहतरीन तरीके से आप चीज़ों को समझ भी पाएंगे और पूर्णता भी लेकर आ पाएंगे। कुल मिला के आज का दिन नई रणनीतियों को अपने जीवन में लागू करने का, परिस्थितियों को और बेहतर बनाने का माना जा सकता है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। अनुकूल रहेंगी परिस्थितियां सिंह राशि वालों, खासतौर पे निवेश पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छे रेवेन्यू या रिटर्न्स भी देखने को मिल सकते हैं। जो लोग प्रॉपर्टी ट्रेड में हैं, प्रॉपर्टी को बेचने के इच्छुक हैं, उनके लिए भी परिस्थितियां अनुकूल होती हुई नजर आएंगी। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव भी सजा होता हुआ नजर आएगा। नई ऊर्जा का सबब आपको देखने को मिलेगा। पूरे परिवार में एक नई ऊर्जा का संकेत आपको देखने को मिलेगा।
कुछ ना कुछ आपको ऐसा लगेगा कि चेंज हो रहा है। अब वो क्या चेंज हो रहा है वो आपको थोड़ा सा दृष्टिकोण अगर अपनाएंगे या गहराई में जाकर देखेंगे तो आपको परिवार में डेवलप होती हुई नई ऊर्जा का संचार आपको मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी आपको देकर जा सकता है। साथ ही साथ आज के दिन कार्यक्षेत्र में कुछ नया विस्तार हो सकता है या कोई अच्छी सूचना भी आपको सुनने को मिल सकती है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। अनुकूलता बनी रहेगी, जैसे चल रही हैं परिस्थितियां चलती रहेंगी, मन शांत रहेगा, आप अपने लिए बहुत सारी चीज़ों को ले भी पाएंगे, ग्रहण भी कर पाएंगे, अपने ऊपर भी काम कर पाएंगे और आज के दिन आपको भरपूर टाइम या अवसर देकर जा सकता है। परिवार की तरफ से प्रोत्साहन मिलता रहेगा, बड़ों का आशीर्वाद बना रहेगा। कुल मिला के नई चीज़ों को चाहे आपके व्यक्तिगत जीवन में हो या कार्यक्षेत्र में हो, आज का दिन शुरुआत करने के लिए सर्वोत्तम माना जा सकता है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। अनुकूलता आपके लिए भी आज के दिन इंडिकेटेड है, तो कुछ खास चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जिस मोमेंटम से आप कार्यक्षेत्र में कंसिस्टेंसी के साथ भी चल रहे हैं उसी तरह से चलते चलिए, कुछ नया आज के दिन करने की ज़रूरत नहीं है। पॉजिटिविटी आपके लिए इंडिकेटेड है, आपकी सभी चीज़ों में आपके लिए शुभता इंडिकेटेड है। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं दूर होंगी। माता पिता या बुजुर्गों के प्रति जो अगर आपकी कोई थोड़ी सी चिंता रहती है वो भी आज के दिन से आपको पॉजिटिविटी उनके स्वास्थ्य में या मानसिक स्थिति में देखने को मिलेगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा आज के दिन अस्थिरता आ सकती है। कम्युनिकेशन को क्रिस्टल क्लियर इंटैक्ट रखना है। छोटी छोटी बातों पे आज के दिन ईगो इश्यूज को बीच में नहीं लाना है। कम्युनिकेशन को जितना क्रिस्टल क्लियर रख के चलेंगे उतनी परिस्थिति आपकी पॉजिटिव होती हुई नजर आएगी। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव साझा हो चुका है, अब उस पर आप नई रणनीति के साथ आगे बढ़ सकते हैं। परिवार के साथ समय बिताइए जिससे कि आपको अपनी चीज़ों में और पॉजिटिविटी देखने को मिल सके। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल रहेंगी। नया कार्य भी आपके सामने आ सकता है। कुछ ना कुछ आपके कार्य क्षेत्र में चेंज हो रहा है जो बहुत ही अच्छी परिस्थिति है। कार्य क्षेत्र में आपके कद की, आपकी सामाजिक साख या प्रतिष्ठा या पराक्रम में भी वृद्धि होते हुए आज के दिन आप देखेंगे। आपके उच्च अधिकारियों से भी आज के दिन आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। मन आपका ऊर्जावान भी रहेगा, शांत भी रहेगा। तो कुल मिला के आज के दिन की परिस्थिति को पॉजिटिव माना जा सकता है। आज के दिन छोटी मोटी दिक्कत आपको स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं चिंता हो सकती है, लेकिन वो भी कोई इतनी थ्रेटनिंग सिचुएशन नहीं है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। छोटी छोटी चीज़ों पे आपको अपने सिबलिंग से, भाई बहन से आज के दिन बहस हो सकती है, लेकिन अपने आप को कंट्रोल्ड रखना है। साथ ही साथ आज के दिन आपको पेशेंटली चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश करनी चाहिए। कार्यक्षेत्र में परिस्थितियां नॉर्मलाइज रहेंगी, कुछ खास उतार चढ़ाव नहीं होगा। जैसे चल रही हैं वैसी सिचुएशन चलती रहेगी। कुछ अगर आज खास करना चाहते हैं तो जो आपके पेंडिंग कार्य थे आज के दिन आप थोड़ा सा टाइम निकाल कर उन पे आप ध्यान दे सकते हैं। खास तौर पे अगर पैसे से संबंधित कोई फाइनेंशियल्स ट्रांजैक्शन आपके पेंडिंग थे जहां पर आपको धन मिल सकता है, तो आज के दिन आपको उस पर काम करना चाहिए।
बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, मन शांत रहेगा, पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। कुल मिला के कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। बेहतरीन आज का समय रहेगा, नई चीज़ों को टेकअप कर पाएंगे, मन को शांत रख पाएंगे, अधिक ऊर्जावान रहेंगे। आ, साथ ही साथ आपके जीवन में कहीं ना कहीं सौहार्द भी बना रहेगा, प्रसन्नता प्रिय प्रसन्नचित्त भी रहेंगे। कुल मिला के आज का दिन आपको शांतिप्रिय ढंग से बिताने की ज़रूरत है, क्योंकि परिस्थितियां आपके लिए ऑलरेडी अनुकूल हो चुकी हैं। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। फर्स्ट हाफ के दौरान थोड़ा सा आप टायरिंग, टैक्सिंग या एग्जॉस्टेड फील कर सकते हैं। सिचुएशंस आपकी किसी चीज़ को लेकर नेगेटिव हो सकती है, वहाँ पर आपको पॉजिटिव बनाए, अपने आप को बनाए रखने की ज़रूरत है। साथ ही साथ किसी गुरु या गुरु के सानिध्य में अगर आप समय बिताते हैं या गुरु के द्वारा दी गई कोई भी आपको बहुमूल्य राय मिलती है तो वह आज आपके दिन रामबाण साबित हो सकती है। आपकी परिस्थितियां आर्थिक रूप से तो सबल सक्षम हो ही जाएंगी, साथ ही साथ आप अपने बुजुर्गों या बड़ों या गुरुओं द्वारा या मेंटोर द्वारा द्वारा दी गई कोई भी महत्वपूर्ण राय को अगर आप अपने जीवन में लागू करेंगे तो आज के दिन आपको स्थिरता देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं उनके लिए भी परिस्थितियां अनुकूल हो रही हैं। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।